आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आपका प्रश्न है, कोलाइडी कणों के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? पहले विकल्प में दे रखा है, हमेशा, इनमें हमेशा दो प्रावस्थाएँ होती हैं। दूसरे विकल्प में दे रखा है, ये केवल द्रव अवस्था में रहते हैं। तीसरे विकल्प में दे रखा है, इनका विद्युतीकरण नहीं हो सकता। चौथे विकल्प में दे रखा है, ये केवल जल स्नेही होते हैं। तो चलिए इस प्रश्न को हल करते हैं। तो दोस्तों, कोलाइडी कण क्या है? तो कोलाइडी कण दोस्तों एक प्रकार का यहाँ पे हमने एक मेजरमेंट अर्थात एक मापन बना रखा है कि अगर किसी भी पदार्थ के कणों का आकार, अगर पदार्थ के कणों का आकार, पदार्थ के कणों का आकार अगर यहाँ पर एक नैनोमीटर एक नैनोमीटर से हजार नैनोमीटर के बीच में रहता है तो वह पदार्थ के कण कोलाइडी कण कहलाएँगे। ठीक है, तो ये जो कण हैं इन्हें क्या कहेंगे? कोलाइडी कण कहेंगे। कण को, कणों को कोलाइडी कण कहते हैं, कोलाइडी कण कहते हैं। समझ में आया? तो ये जो कण हैं इन्हें क्या कहेंगे हम? कोलाइडी कण कहते हैं। अगर कणों का आकार कितना रहता है? एक नैनोमीटर से हजार नैनोमीटर के मध्य रहता है। ठीक है, और अगर इसके अतिरिक्त कणों का आकार है तो वो कोलाइडी अवस्था में नहीं होंगे, कोलाइडी कण नहीं कहलाएँगे। अब दोस्तों जो हमारा कोलाइडी विलयन होता है इसमें सदैव दो अवस्थाएँ होती हैं, कोलाई, ठीक है, और कोलाइडी विलयन में कोलाइडी कण ही उपस्थित होंगे। समझ में आया? तो यहाँ पे ये भी आप कह सकते हैं कि जो कोलाइडी कण होते हैं इनकी दो अवस्थाएँ होती हैं, दो अवस्थाएँ अर्थात प्रवस्थाएँ होती हैं। पहला परिक्षेपण माध्यम और दूसरी पर, प्रवस्था होती है परिक्षिप्त प्रवस्था। ठीक है, तो ये हमारे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। तो विकल्प देख लेते हैं। पहले विकल्प में दे रखा है इनमें हमेशा दो प्रवस्थाएं होती हैं, ये बिल्कुल सही विकल्प है। दूसरे विकल्प में दोस्तों यहाँ पे दे रखा है ये केवल द्रव अवस्था में रहते हैं, तो ये गलत विकल्प है। जो कोलाइडी कण होते हैं ये द्रव अवस्था के अलावा जेल में भी हो सकते हैं, सॉल भी होता है इनका। ठीक है, तो ये गलत विकल्प हो गया। तीसरे विकल्प में दे रखा है इनका विद्युतीकरण नहीं हो सकता, तो ये भी गलत विकल्प है, क्योंकि दोस्तों जो कोलाइडी विलयन होता है, कोलाइडी विलयन में जो कोलाइडी कण होते हैं उन पे सदैव कोई ना कोई आवेश अवश्य रहता है। अब जो कोलाइडी कण होगा पूरा जैसे यहाँ पे हमने एक कोलाइडी विलयन बना लिया किसी पदार्थ का, तो इसमें जितने भी कोलाइडी कण हैं उन पे एक ही आवेश होगा, या तो सभी कण धनावेशित होंगे या फिर दोस्तों सभी कण ऋणावेशित होंगे, परंतु ऐसा नहीं है कि कण उदासीन हो। तो यानी इन जो हमें तीसरे विकल्प में दे रखा है कि इनका वैद्युतीकरण नहीं हो सकता, ये गलत है, क्योंकि इनका वैद्युतीकरण हो रहा है तभी तो उन कोलाइडी कणों पर आवेश आ रहा है, तो इस वजह से ये विकल्प भी गलत हो गया। चौथे विकल्प में दे रखा है ये केवल जल स्नेही होते हैं, ये भी गलत विकल्प है, क्योंकि जल विरोधी भी कोलाइडी कण होते हैं। तो यहाँ पे चौ, चौथा विकल्प भी गलत हो जाएगा। तो आशा करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।